कि भाई बिहार में जब मानिय पर्दान मंत्री जी चुनाप के समय क्या-क्या बोलके गए थे वह कहाँ पुरा हुआ तो बिहार ने सम्मान दिया बिहार को क्या दिये बिहार को कुछ नहीं दिये बिहार के जो सरकारी अस्पताल है इसको आप प्राइवेट जैसा सुविधा करन बिहार में देती थे बिहार में आकर जो जनता से वादा किया उसमें कुछ बदलाव नहीं किये, कुछ यहां नहीं दिये है बिहार एक बार फिर से डेंगू की चपेट में है और पतना होट स्पॉट बना है जैसे कोरोना के समय बना था चार सो के आज पास जो मामले है वो सामने आ रहे हैं स्वास्त बेवस्था की पोल खुलती हुई नजर आ रही है सबसे बड़ा सवाल यहीं उठता है कि तेजस्वियातों ने जो एक्षन लिया वो कितना जायज है और जिस तरीके से डॉक्टरों का आरोप है इनसे ही मामलों पर राजुत दानिवीर है जापके युवा प्रदेश अध्यक्ष्य अक्षा सरकों पर रहते हैं आप लोगों घर घर बूल कर यह भी बताने का काम कर रहा है कि देंगु का प्रकोब बढ़ चुका है पर तियात बढ़ते हैं कैसे इससे बचाब बच सकते हैं क्यूंकि देंगु जिसको हुआ है वही बता सकता है कि उसको खर्च किया है अचले के वहार में तो जो डेंगु का जिस तरह सेमने संकर्मन से बढ़ता जारा है तो आज इस्थिति यह हैं कि सैक्डो लोग इससे संकर्मी थे और शबशे बढ़ी बात है कि जो अचले हार की जितने भी सरकारी धार की जो इस्थितिति है हो पहले से इस पर हमारे नेता बोलते आये हैं अभी जो बरतमाम सरकार है मैं इनको कहूंगा कि कम से कम बिहार के जो सरकारी अस्पताल है इसको आप प्राइबेट जैसा सुविधा करन बिहार में देदीजिए हर गरीब आदमी का पैसा बचेगा गरीब आदमी दुआ देगा ब तरीके से तेस हुए आतो स्वास महकेमे में काम कर रहे हैं निलंबन भी हुआ है निलंबन के खिलाफ मुख मंद्री को पत्र भी लिखा गया है कितना जायज है निलंबन और वो जायज है तो वो पत्र लिखा जाना कितना जायज है देखिए अब इस मामले में वहां जाने क सबसे बड़ी बात है कि बिहार के कोने कोने से किसी भी आदमी को सबसे पहले याद आता है गरीब है पैसा तो है नहीं सिधे पीम से चलिए पीम सीच में डॉक्टर भी हैं नर्सेज भी हैं सब कुछ है लेकिन कोई भी आदमी बोल दे कि टाइमली हमें इलाज मिलता हो पीम सीच में नहीं मिलता है एक सवाल और इसमें हम एड करेंगे वह निलंबन वाले जो मामले हैं उसको लेकर आपने कहा कि देखने की जरुरत है इसमें है कि कोई भी व्यक्ति यदि जाएंगे उनको यदि सही ढंग पर कोई चीज नहीं मिलेगा तो हम हो चाह कोई भी हो तो उस तरह से एक्षन लिया जा सकता है लेकिन उसमें भी देखा जा सकता है कि इसमें सुबधा कितना मिल रहा है नहीं हो गई देखे इसमें इसमें इससे ज्यादा पहल की जरुवत है कि स्वास्ट विवस्था को सुधारने की जरुवत है यह पहले भी करोना में बिहार बास्यों ने देख चुका है और आगे भी मनें ऐसा ना आये आपदा बड़े आपदा से हम लोग समझ जाएं जिसके लिए सारे सर करने का चीज है कि इसमें अब और क्या बहतर कर सकते हैं ताकि जितने भी हमारे भाई वहन जो बिहार से कोने-कोने से आते हैं वह इलाज करा सके हैं सबसे बड़ी बात है कि हम बार-बार का रहे हैं कि बिहार का स्वास्त वेवास्ता वेंटीलेटर पर है और इसको बड़े पैमाने पर सुधारने की जरूरत है और इसमें जितने बैठे हुएं बीच में बेचोलियों भी बैठे हुएं कोई भी बैठे हुएं सब को हटा देने की जरूत है और बिहार में ऐसा स्वास्त वेवस्ता अपलाईए कि एक गरीब भी आए तो उसको एक रुप्या खर्च नहों फिरी इलाज करके जाए और ब खर्च भी ओढ़ा है दो जरड़ा कि लिदने कोई गया बाहर से फिद्द कर जाता है पैसा रहेगा तो तो बड़ा बड़ा पारस हो स्पीटल है मिदानता है यह है वो सब में भरती होई सकता है पैसे के अब हाब में आधा लोग मर जाते हैं तो हम बिहार सरकार से मनें यह अपील करना चाहेंगे आगरा है मेरी कि बिहार में स्वास्त विवस्था इतना अपग् चुके हैं भाजपा के जो कोर कमिटी है बिहार की वो बदलने वारी है चर्चा अमिसा ने एक बात का जिक्र किया और कहा कि नितीश कुमार पांच बार पलट चुके हैं अब पलटने नहीं देना देखिए मानिये ग्रीह मंत्री अमिसा जी ने जो बोला है लेकिन वो यह न हो नहीं किया पिवाओं को रोजगार दे दिये महंगाई में क्या हुआ डॉलर रुपिया के लिए क्या हुझ बोले उनका पुराना बयान है जग जाहिर है तो पहली बात तो कोई जो फेक या थे वह तो आतल पर पहले उतार दें उसके बाद किसी के बारे में बोले अब कौन पल्टी मार रहा है कौन क्या है नहीं है ये तो बात की बात है कोई आएगा तो अपनी बात रखेगा ना कि हम दूसरे को आरोप पर तयारोप करेंगे आप आप उपर से आये हैं बिहार को आसा है बिहार ने आपको दो-दो बार सम्मान दिया तीस पलस पहुंचाया है हर दम तो बिहार ने सम्मान दिया बिहार को क्या दिये बिहार को कुछ नहीं दिये बिहार से तो पलायन जारी ही है लगातार आप जो रोजगार भी हमला किया जा रहा है प्रधान मंतरी को लेकर ललन सिंग का ब सुन रहा है फिर नीचे वाले दे रहे हैं उपर वालेach say बियान कौन दे रहा है और कौन क्या कह रहा है उनके लोग हैं वो बोलेंगे हम तो सिर्फ इतना जानते हैं कि मानिय प्रधान मंत्री जी ने बिहार में आकर जो जनता से वादा किया उसमें कुछ मैं Ό Kollegin को यहां नई दिए हैं रोजगार एसे ही रहे गांगाय कहां चला गया और जो जो बाते ठेथ are को घरा रह गया बिहार को कुछ नहीं मिला कैंतिम सवाल रहेगा बिहार में एःपोर्ट के उन्हों ने बात की कब होएँ कि इह तो बात है यही दाव पेच में तो नगी मिलता है विशेश राज का दर्जा नहीं कभी मिलता है कुछ तो यह उपर वाला कहेगा कि नीचे वाला दिकत किये हुए है नीचे वाला का है कि उपर वाला दिकत किये हुए है अब तो यह फेर में अब तो सही जनकारी हम तो इतना ही जानते हैं कि कोई भी मानिये मंत्री जी जब बिहार आएंगे तो बिहार के बारे में तो जनकारी ले लेंगे ना कि क्या हुआ है नहीं हुआ है कुछ ऍवू यादों का जुगाओ किस तरफ है? देखे यह तो हमारे जो हमारे अधरनीन नेता है वहीट करेंगे? तो बोलतो रहें कि हमारे नेता जी ताय करेंगे? यह तो उनसे ही सवाल पूछेंगे आपवीशतेémentि का सत्यूर्ञिशते आत में हमलग देदों है. राजु दैनवीर थे जापके युवाब प्रदेश सद्यक्स पर्ष्ट कर रहे हैं कि जो डेंगु की बिहार में समस्या है और खास तोर पे बिहार में नरेंद्र मोदी ने जो वादा किया है वो पूरा नहीं हो पा रहा है अमित्साह के बयानों पर भी इनों ने प्रतिक्रि कर लिए ओजेगो घंटी बाग उकरा बटन दबा देला से कुल सठीक और मारक ख़वर रुवा मुफ्त में मिल जाए अगर रुवा पत्रकाजिता के हमनी के नया प्रयोग में सहयोग कर चाहता ने तो ज्वाइन बटन दबा दी पेटियम नंबर नोटकली 938681